आशिरवाद यानि ब्लेशिंग्स एक ऐसी सक्ति जिसकी मदद से असंभव काम को भी संभव किया जा सकता है। प्रसिद अस्पिरिच्वल टीचर एंड नोविलिस्ट कोनी मेंडेज ने पैसो को आकरशित करने की एक ऐसी टेकनिक के बारे में बताई थी जो की बहुत ही तेजी से काम करती है और वो भी खास करके ये उस वक्त काम करती है जब आपको पैसो की अर्जेंट और ये सभी क्रियाए आपकी अपनी आंतरिक शक्ती की मदद से किया जा सकता है कौनी मेंडेज ने हमें सिखाया है कि जीवन में विविन चीजों जैसे कि व्यवसाय, नोकरी और पैसो का महत्तु समझना आवश सक है और ये सब हमारे जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं इस अप्योग करके हम पैसो को आशिरुआत देने के लिए जबरजर सकती बना सकते हैं अब आईए समझते हैं कि इस टेक्निक का प्रैक्टिस हम अपनी जीवन में कैसे करें देखिए इन तक्निक को अभ्यास करने के लिए आपको सबसे पहले एक सांत जगा चुनने होगी जहा पॉजिटिव सेल्फ टॉक और अच्छाई को श्विकारना शामिल है फिर आपको अपनी कल्पना शक्ति का इस्तमाल करके एक चीतर बनाना होगा एक इमेज क्रियेट करना होगा जिसमें आपके पास अपार धन है आपको ऐसा महसूस करना होगा कि आपके पास मनी के अपको नहीं about रहे है और शब करना चाहरे और रहे सब्कॉंसियोक माइज क्राणा उपार उपको प्रस। करना होगा और आपको उन पैसों के आवेदन की भावना करने होगी एजेम्पल से समझे कि आपके पास पैसों का भंडार रखा हुआ है आप अपने मन में ये चितर बना रहा है और बैंक से निकले वे नए और कराले नोट बिलकुल अद्वत तरीके से वहां रखे हैं जो आपकी सारी जरूरतों को कहीं मेहनों तक आसानी से पूरा कर सकते हैं और उसके बाद भी आपके पास कुछ पैसे बच जाएंगे आपने उन पैसों की प्लानिंग पहले से कर रखी है आपको यह पता है कि उन पैसों को कहां खर्च करना है कितना खर्च करना है इमेजिनेशन में जब आपके हाथ पैसों से भरे होंगी तो उस वक्त आपकी भीतर की जो एकसाइटमेंट होगी वो excitement real होगी आपको उसी excitement को महसुश करना है ताकि वो real excitement आपके subconscious mind तक पहुँश सके और आपको ये भी पता है कि एक बार कोई भी बात अगर आपके subconscious mind तक चली जाती है तो आपका subconscious mind उस पर अपना काम स्टार्ट कर देता है क्योंकि वैसे तो आपका subconscious mind 24x7 काम करता है लेकिन क्या आपने अपने subconscious mind को एक सही दिशा निर्देश दिया है डॉक्टर जॉसेप मर्फी भी कहते थे कि अपनी conscious mind के मदद से subconscious mind को direction देना जरूरी है क्योंकि आपका subconscious mind 24x7 काम कर रहा है लेकिन जब आप उसे सही direction नहीं देंगी तब वो सही direction में काम भी नहीं करेगा इसलिए अपने subconscious mind का सही इस्तिमाल करे और आपके दोवारा आपके subconscious mind का सही तरीके से इस्तिमाल करना ये आपके conscious mind के हाथों में है आपका conscious mind यानि कि आपका चेतन मन जो आप समझते हैं जो आप महसूस करते हैं वो ही आपका चेतन मन है मतलब आप जो चितर बना रहा है जो महसूस कर रहा है वो आप चेतन मन में कर रहा है conscious mind में कर रहा है आप जो भी पैसो के excitement को देख रहा है वो आपके conscious mind में चल रहा है और conscious mind के मदद से आपकी वही भावनाएं आपके subconscious mind में जाती है इसलिए मैंने आपको कहा कि जब आप ध्यान दे रहे हैं उस वक्त आपको पैसो के excitement को महसूस करना है उन पैसो को छुए, उन्हें जोर से पकड़े, कल्पना करे कि आपके पास पैसो की सबसे बड़ी note की गड़ी है और उसके बाद आपको उन पैसो को गिनना शुरू करना है क्योंकि गिनने से आपका subconscious mind बहुत ही जल्द activate होता है जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस इन्हें महसूस करे जब आप पैसो का गिनते हैं तो उनमें किस तरह के आवाजे आती है उन्हें महसूस करना है बार-बार मैं महसूस करने का बात बोल रहा हूँ क्योंकि आपके feelings में आपकी भावनाई जुड़ी राती है जो की subconscious mind को activate करती है आपको इस तकनीक को रोज अभ्यास करना है और अपने subconscious mind को उस पैसो के आने के लिए तैयार करना होगा ये ध्यान दे कि आपको ये यकीन रखना है कि पैसे आपकी जरुरतों को पूरा करने के लिए आपके पास लगातार आ रहा है और आपको चिंता करने के अवशक्ता नहीं है इस अद्वत तकनीक को उप्योग करके हम अपने जिवन में कहीं लाब पास सकते हैं जो की हमारे जिवन को बदल कर रखतेगा कौनी mandate कहाती है कि आपके जिवन में आर्थिक परचूरता है कि इस तकनीक कहप्योग करके आप अपने आर्थिक इस्तिति को सुधार कर सकते हैं आपके जिवन में अधिक पैसे आने से आप आर्थिक समझ्याओं को हल करने में सक्षम हो सकते हैं जब आपके जिवन में अधिक पैसे आएंगे उस वक्त आपकी सोच भी सकारात्मक होगी यानि कि आपका सकारात्मक सोच डेबलब होगा इस तकनीक के मैद्धम से आप सकारात्मक सोच और आशा की ओर बढ़ सकते है या आपके जिवन में आत्म समवाद को प्रेरित कर सकता है और आपको साकारात्मक रूप से अपने लक्षों की प्राप्ति की ओर ले जा सकता है जब आप इस तकनीक का अभ्यास करते हैं और आपके पास पैसा होता है तो आपका आत्म विस्वास और स्वापिमान बढ़ सकता है आप अपने खुद के कायरियों के लिए हमेशा गर्व महसुस कर सकते हैं देखिए कहीं न कहीं पैसा हमारे जिवन में हमारे समाज में एक कनेक्शन बनाता है जिससे कि हमारे संबंदों में भी सुधार होते हैं इस तकनीक के माध्धम से आप अपने संबंदों में सुधार कर सकते हैं, आपका धन पूरे परिवार और समाज के लिए उपयोगी हो सकता है और आपके संबंद इससे मजबूत हो सकते हैं, जब आपके जीवन में अधिक पैसे आएंगे, उस वक्त आपकी सोच भी साकारात्म सोच डेवलब होगा, इस तकनीक के माध्धम से जब आपके बेतर साकारात्मक सोच होगी, आपका आत्म विश्वास सही रहेगा, आपके संबंद सही रहेंगे, तब आपके जीवन में स्वास्त और सुख भी होगा, यानि कि आर्थिक इस्तिती में सुधार करने से आपका स स्वास्ति और सुख भी सुधर सकता है, आप अधिक सामरिदिक और आरामदायक जीवन जी सकते हैं, जो आपके शारिदिक और मानसिक स्वास्त को बेहतर बना सकता है, इन सोट ये तकनीक आपके मानसिक्ता, सोच और जीवन सेली में इस हकारातमें परिवर्तन ला सकती है, बस आपको उन गलतियों को रोखना है, उनसे दूर रहना है, जैसे इस टेक्निक का प्रभाव अपने जीवन में देखने में कुई समय लग सकता है, उस वक्त आप अपने धहरी को ना खोए, अगर आप धहरी को नहीं रख पाएंगे, तो आप इस टेक्निक को करना छोड़ द हैं, इस टेक्निक को लेकर आपके दिमाग में शंकाय आ सकती है, जैसे कि क्या यह सच हो सकता है या नहीं, अगर आप इस टेक्निक को विश्वास नहीं करते, इस टेक्निक में आशिरवाद को अप्योग नहीं करते हैं, ब्लेसिंग्स नहीं देते हैं, तो यह काम नहीं करे क्योंकि इस तक्निक को नियमित रूप से प्रैक्टिस करने के आवशक्ता है इसे एक बार ही करके छोड़ देना या आ नियमित रूप से करना इसका परिणाम प्राप्त करने में आपको समयस्या का सामना करना पर सकता है ख्वानी मेंडेज कहती है कि अंतिम में मैं आपको एक बात बताती हूँ जो है लापरवाही आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आपकी आर्थिक इस्तिती का प्रबंदन भी सावधानिस होता है अगर आप लापरवाही करते हैं और पैसों का उचित उप्योग नहीं करते तो यह तकनीक भी असफल हो सकती है इसलिए इस टेकनिक को अच्छे से पालन करने के लिए समर्थन और धैरी की आवश्चक्ता है और आपको साकारात्मिक और विश्वास भरी सोच मेरा नहाओगा आप अपने आवश्चक्ताओं को पूरा करने के लिए ब्रमांड के और से आने वाले पैसों का आखरसित करने के लिए अपनी मानसिक और आत्मिक शक्तियों का भी सहरा ले सकते हैं फिर आप देखेंगे कि जब आपको उन पैसों के आवश्यक्ता होगी तब किसी न किसी तरीके से वो पैसे आपके पास अपने आप आ जाएंगे। अगर यहां तक इस वीडियो को आपने देखा तो कमेंट में लिखे। मतलब मुझे इस ब्रह्मान पर पूरा पूरा भरोसा है और मैं हर दिन अपने पैसों को आशिर्वात देखता हूँ, अपने जीवन में परचूरता देखता हूँ, अबंडनस को पाता हूँ, फिर आप देखेंगे कि सही में आपका जीवन अबंडनस से भरा हुआ है, आपके जीवन बदल रहा है, दोस्तों वीडियो कैसे लगे कमेंट जरू कीजेगा, क्या पता आपका एक कमेंट किसी का जीवन बदल दे और इसी तरह की वीडियोज पाने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबाईएगा, ताकि आप मेरे आने वाले हर व पास के धन्यवाद